हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं Akhilesh Sharma, science teacher, SitaGroupOfEducation channel पर आपका स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, आज मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर के प्रस्तुत हुआ हूं। इसके पहले के वीडियोस में आपने एसिड, बेस, पीएच मान के विषय में अध्ययन किया। अम्ल कैसे बनते हैं, उनकी डिफिनीशंस क्या होती है, उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, इसके विषय में जानकारी प्राप्त की। आज हम आपको जो पढ़ाने जा रहे हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। उसमें से पहला टॉपिक है उदासीनीकरण अभिक्रिया, जिसको अंग्रेजी में न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शंस भी कहते हैं। बच्चों, क्या डेफिनेशन होती है? जलीय विलयन में अम्ल तथा क्षार या क्षारक आपस में क्रिया करके लवण तथा जल बनाते हैं। इस अभिक्रिया को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। वास्तव में उदासीनीकरण क्रिया है क्या? डेफिनेशन कहती है अम्ल और क्षार दोनों आपस में क्रिया करते हैं। अम्ल क्षार की क्षारीयता को नष्ट कर देता है, जबकि क्षार अम्ल की क्षारीयता को नष्ट कर देता है। इस प्रकार ये दोनों मिलकर के एक दूसरे के प्रभाव को उदासीन कर देते हैं, इसीलिए इसको हम उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। देखिए आप एग्जाम्पल देखिए, NaOH क्या होता है? NaOH टूट जाता है काहे में? Na plus और OH माइनस में। इसी प्रकार जो एसिड है अम्ल, वो H plus में और Cl minus में टूट जाता है। यहां से जो Na ये Cl के साथ क्रिया करता है और NaCl लवण का निर्माण कर देता है, और OH H के साथ क्रिया करता है और जल का निर्माण कर देता है। तो इस प्रकार अम्ल और क्षार दोनों आपस में क्रिया करके लवण तथा जल बनाते हैं। यह क्रिया उदासीनीकरण अभिक्रिया या न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शंस कहलाता है। दूसरा रिएक्शन आप देखिए, उसमें भी यही है, क्षार जो है वो अम्ल के साथ क्रिया करता है और पोटेशियम सल्फेट नामक लवण तथा जल का निर्माण कर देता है। आप ये भी कह सकते हैं कि अम्लों का प्रभाव नष्ट करने के लिए क्षार का प्रयोग किया जाता है और क्षार का प्रभाव नष्ट करने के लिए अम्लों का प्रयोग किया जाता है। आप देखते होंगे कभी-कभी पेट के अंदर अधिक मात्रा में एसिड बन जाती है, HCl का निर्माण हो जाता है, जिससे व्यक्ति को उलझन होने लगती है। उन परिस्थितियों में उसे क्या किया जाता है? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया अर्थात मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का घोल दे दिया जाता है। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड क्षारीय प्रकृति का है और ये अम्ल है, ये क्षार है, दोनों आपस में क्रिया करते हैं और मैग्नीशियम क्लोराइड और जल का निर्माण हो जाता है। इस तरीके से मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड अर्थात मिल्क ऑफ मैग्नीशिया ने अम्ल के प्रभाव को क्या किया? निरस्त कर दिया। ये इसका प्रभाव निरस्त हो जाता है। इस तरीके से अम्ल के प्रभाव को निरस्त करने के लिए क्षार का प्रयोग किया जाता है। इसीलिए इस अभिक्रिया को हम उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। इन दोनों एग्जाम्पल्स की सहायता से हम इनके विषय में एक और परिभाषा कर सकते हैं। अगर ऊपर आप देखें तो अम्ल से प्राप्त OH H आयन और क्षार से प्राप्त OH आयन, ये भी जब आपस में दोनों क्रिया करते हैं तो H आयन, ये दोनों आपस में क्रिया करते हैं और क्रिया कर क्रिया करके ये क्या करते हैं, ये H आयन ये आपस में क्रिया करेगा और H2O का निर्माण कर देगा। तो एक डिफिनीशन और हो जाती है कि अम्ल से प्राप्त H आयन और क्षार से प्राप्त OH आयन जब आपस में क्रिया करते हैं और जल का निर्माण करते हैं तो यह अभिक्रिया भी उदासीनीकरण अभिक्रिया कहलाती है। इस प्रकार आपको इस टॉपिक के समझ में, संदर्भ में समझ में आ गया होगा। अब हम आपको अगले टॉपिक की ओर ले चल रहे हैं। अगला टॉपिक है उदासीनीकरण ऊष्मा, जिसको हम हीट ऑफ NEUTRALIZATION कहते हैं। हीट ऑफ NEUTRALIZATION वास्तव में है ये क्या? जब अम्ल और क्षार आपस में क्रिया करते हैं, यह क्रिया उदासीनीकरण अभिक्रिया कहलाती है। इस अभिक्रिया के मध्य जो ऊष्मा निकलती है वह ऊष्मा ही उदासीनीकरण ऊष्मा कहलाती है। वैसे परिभाषा क्या होती है? एक ग्राम तुल्यांकी भार अम्ल और एक ग्राम तुल्यांकी भार क्षार के तनु विलयनों को परस्पर उदासीनीकरण कराने में जो ऊष्मा उत्सर्जित होती है उस ऊष्मा को हम उदासीनीकरण ऊष्मा कहते हैं। कौन सी ऊष्मा कहते हैं? उदासीनीकरण ऊष्मा। वास्तव में उदासीनीकरण अभिक्रिया एक ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया है। कैसी अभिक्रिया है? ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया है। इस अभिक्रिया में क्या होता है? अधिक मात्रा में एनर्जी निकलती है। अगर हम Na S C L अम्ल ले लें और NaOH के साथ इसकी क्रिया करा दें तो हम देखते हैं कि NaCl और H2O का निर्माण हो जाता है। साथ में 13.7 किलो कैलोरी ऊष्मा उत्पन्न होती है।
यहां पर HCl जो है वो भी प्रबल अम्ल है, NaOH वो प्रबल क्षार है, दोनों प्रबल हैं, इसलिए इन दोनों के उदासीनीकरण में जो ऊष्मा निकलती है वो मैक्सिमम होती है, अधिकतम होती है। इसका मान 13.7, 13.7 किलो कैलोरी होता है। अगर हम कोई अभिक्रिया ऐसी ले लें जिसकी उदासीनीकरण ऊष्मा का मान इससे कम हो, तो हम समझ लेते हैं कि उस अभिक्रिया में एक प्रबल है और दूसरा दुर्बल। या तो अम्ल प्रबल होगा तो क्षार दुर्बल होगा, अगर क्षार प्रबल है तो अम्ल दुर्बल होगा, अथवा दोनों दुर्बल दुर्बल। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे हम क्या करें कि अगर हम C S three C double O H ले लें, ये दुर्बल अम्ल है, इसको क्षार के साथ क्रिया करा दें NaOH के साथ, तो क्या बन जाएगा? सोडियम एसीटेट बन जाएगा, C S three C double O N A लवण बन जाएगा और जल बन जाएगा, एच टू ओ बन जाएगा। इस अभिक्रिया में 11.9 किलो कैलोरी ऊष्मा उत्पन्न होगी। कितनी? 11.9 किलो कैलोरी ऊष्मा उत्पन्न होगी। तो आपने देखा यहां पर, यहां पर जो ऊष्मा उत्पन्न हुई है वह पहले से अर्थात 13.7 किलो कैलोरी से कम है। तो एक बात आप याद रखें, कभी-कभी क्रॉस क्वेश्चन बन पूछ लिए जाते हैं कि कोई अभिक्रिया दे दी गई और उसकी ऊष्मा गिरा तेरह पॉइंट सात से कम है, अगर वह तेरह पॉइंट सात से कम है तो इसका मतलब वे जो प्रयुक्त किए गए हैं उसके अंदर अम्ल और क्षार वो या तो दोनों दुर्बल होंगे या एक प्रबल और एक दुर्बल होगा। इस तरीके से हम उदासीनीकरण क्रिया के विषय में अध्ययन कर लेते हैं। अब हम आगे की टॉपिक पर बढ़ते हैं। अगला टॉपिक है लवण, जिसको इंग्लिश में साल्ट्स कहते हैं। किसी अम्ल तथा क्षारक की उदासीनीकरण अभिक्रिया से प्राप्त आयनिक ठोस को लवण कहते हैं। जब किसी अम्ल को क्षार या क्षारक के साथ अभिक्रिया कराते हैं तो उस समय जो लवण बनता है, यहां पर जब NH3 की NH4Cl के साथ क्रिया कराएंगे तो NH4Cl नामक लवण प्राप्त हो जाएगा। कौन सा लवण प्राप्त हो जाएगा? NH4Cl नामक लवण प्राप्त हो जाएगा। या एक परिभाषा ये भी होती है कि जलीय विलयन में अम्ल और क्षार की उदासीनीकरण अभिक्रिया के फलस्वरूप लवण तथा जल बनता है। ये देखिए, ये NaOH, NaOH, Na इसमें टूटेगा और OH ये टूट जाता है। इसी प्रकार HCl, H plus और Cl minus टूटता है। यहां से ये Na और Cl आपस में क्रिया करते हैं और आयनिक ठोस का निर्माण कर देते हैं। यह आयनिक ठोस ही लवण कहलाता है। तो क्या परिभाषा हुई?
अम्ल और क्षार के उदासीनीकरण से जो आयनिक ठोस प्राप्त होता है उसे हम लवण या साल्ट्स कहते हैं। ये आयनिक ठोस है, अर्थात अगर हम किसी लवण को क्या करें, जल में घोल देते हैं तो हम देखते हैं कि वह दो आवेशित आयन देता है। कैसे? दो आवेशित आयन देता है, धनायन देता है और ऋणायन देता है। अभी हमने आपको बताया कि NaOH से और HCl की जब क्रिया कराई गई तो बना NaCl plus H2O। यहां से Na plus और OH माइनस टूटा, यहां से H plus और Cl minus टूटा, तो ये Na और ये Cl मिलकर के NaCl का निर्माण हुआ। अर्थात इस NaCl के अंदर, इस लवण के अंदर दो प्रकार के आयन हैं, एक धनायन है, दूसरा ऋणायन है। जो धनायन होता है वो किससे लिया गया है? क्षार से लिया गया है, इसलिए इस धनायन को, धनावेशित आयन को हम क्या कहेंगे? क्षारीय मूलक कहेंगे। और जो ऋणायन है उसे अम्ल से लिया गया है, HCl से लिया गया है, इसलिए इसको हम क्या कहेंगे? अम्लीय मूलक कहेंगे। इस प्रकार लवण को जल में घोलने पर दो प्रकार के रेडिकल्स प्राप्त होते हैं, एक बेसिक रेडिकल्स क्षारीय मूलक, दूसरे एसिडिक रेडिकल्स अम्लीय मूलक। इस तरीके से हम लवण की डेफिनेशन और उसके एग्जाम्पल्स को पढ़ लिए। अब हम आगे पढ़ेंगे इसके काइंड्स, इसके क्वालिफाई, इसका क्लासिफिकेशन, लवण का वर्गीकरण। सामान्य रूप से लवण को छह भागों में बांटा गया है, छह प्रकार के होते हैं। कहीं-कहीं कुछ पुस्तकों में इसको चार भागों में डिवाइड किया गया है। चार भागों में पहले सिंपल साल्ट्स के रूप में और उसके अंदर तीन भाग कर दिए गए हैं, सामान्य लवण, अम्लीय लवण और क्षारीय लवण। लेकिन यहाँ पर मैं आपको छह अलग-अलग टाइप्स के लवण मान करके आपको पढ़ा रहा हूँ। तो सबसे पहले इसमें से आता है सामान्य लवण, नॉर्मल साल्ट जिसको कहते हैं। वे लवण जिनमें विस्थापनीय हाइड्रोजन आयन या OH माइनस, या तो H plus कह लो या OH माइनस कह लो, ये दोनों उपस्थित नहीं होते हैं। ऐसे लवण जिसमें विस्थापनीय हाइड्रोजन आयन या हाइड्रोक्सिल आयन उपस्थित नहीं होते हैं, ऐसे लवण सामान्य लवण कहलाते हैं। आप देखिए NaCl, अगर हम NaCl को तोड़ें तो क्या बनेगा? Na plus और प्लस Cl minus. न तो इसके अंदर H ion मिला, न इसके अंदर OH आयन मिला। इसलिए इसी प्रकार हम KCl को देख रहे हैं तो KCl कायम टूट जाता है, K plus और प्लस Cl minus, अर्थात जिनके अंदर न तो क्या होते हैं, एच आयन होते हैं, हाइड्रोजन आयन होते हैं, ना हाइड्रोक्सिल आयन होते हैं, ऐसे लवण सामान्य लवण कहलाते हैं। अगला अम्लीय लवण, एसिडिक साल्ट्स क्या होते हैं? वे लवण जिनके अंदर विस्थापनीय हाइड्रोजन आयन उपस्थित होते हैं। क्या होते हैं? जिनके अंदर विस्थापनीय हाइड्रोजन आयन उपस्थित होते हैं, ऐसे लवण कैसे लवण कहलाते हैं? अम्लीय लवण कहलाते हैं। हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि किसी अम्ल के अंदर उपस्थित, किसी अम्ल के उपस्थित, किसी अम्ल के अंदर उपस्थित हाइड्रोजन परमाणुओं को क्षारकों के द्वारा आंशिक विस्थापित कर देने पर या आंशिक उदासीनीकरण देने पर जो लवण प्राप्त होता है उसको हम अम्लीय लवण कहते हैं। या सिंपल परिभाषा आपने देखी, वह लवण जिनमें विस्थापनीय क्या हाइड्रोजन आयन उपस्थित होते हैं। जैसे आपने देखा N A H S O four sodium bisulphate, sodium bisulphate के अंदर अगर हम इसका आयनन करें तो आयनन करने पर ये टूट जाता है, Na plus ion देता है, प्लस हाइड्रोजन आयन देता है, प्लस सल्फेट आयन देता है। इस तरीके से इनके, इसके अंदर देखिए क्या विस्थापनीय हाइड्रोजन आयन उपस्थित है। इसी तरीके से सोडियम बाइकार्बोनेट के अंदर भी हाइड्रोजन आयन उपस्थित है, यहां पर भी हाइड्रोजन आयन उपस्थित है। तो ऐसे सभी लवण जिनके अंदर विस्थापनीय हाइड्रोजन परमाणु उपस्थित होते हैं वह सब अम्लीय लवण कहलाते हैं। लेकिन अगर हम HCl देखें तो इसके अंदर भी H ion उपस्थित है, H plus उपस्थित, लेकिन इसे हम क्या अम्लीय लवण नहीं कहेंगे, ये स्वयं में लवण है, स्वयं में ये अम्ल है, ये लवण नहीं है। लवण जो होते हैं, साल्ट जो होते हैं, वो अम्ल और क्षार के संयोग से बनते हैं। इस तरीके से हम इसके संदर्भ में पढ़ लेते हैं। अब अगला आता है क्षारकीय या क्षारीय लवण। क्षारीय लवण क्या होता है? वह सभी लवण जिनके अंदर विस्थापनीय है, जिनके अंदर क्या होते हैं, विस्थापनीय हाइड्रोक्सिल आयन उपस्थित होते हैं। यहां पर अगर हम देखें मैग्नीशियम हाइड्रोक्सी क्लोराइड, यहां पर देखिए क्या है, OH हाइड्रोक्सिल आयन उपस्थित है। जिंक हाइड्रोक्सी क्लोराइड, यहां पर भी OH आयन उपस्थित है, यहां पर भी विस्थापनीय हाइड्रोक्सिल आयन उपस्थित है। तो ऐसे सभी लवण जिनके अंदर विस्थापनीय हाइड्रोक्सिल आयन उपस्थित होते हैं वह सब क्षारीय लवण के अंतर्गत आते हैं। अगर हम NaOH ले लें तो NaOH के अंदर भी हाइड्रोक्सिल आयन उपस्थित है, लेकिन ये क्षारीय लवण नहीं कहलाएगा। क्यों नहीं कहलाएगा? क्योंकि ये स्वयं में क्षार है, जबकि जो साल्ट्स होते हैं वो अम्ल और क्षार से मिलकर बनते हैं, इसलिए क्षारीय लवण के अंतर्गत नहीं आएगा। अगला टॉपिक है मिश्रित लवण, मिक्स साल्ट क्या होते हैं? ऐसे सभी लवण जिनमें एक से अधिक प्रकार के धनायन अथवा ऋणायन, या तो दो धनायन हो अथवा दो ऋणायन उपस्थित होते हैं, वे सभी जो साल्ट्स होते हैं वो मिक्स साल्ट के अंतर्गत आते हैं। जैसे सोडियम पोटेशियम सल्फेट, अगर हम इसको तोड़ें Na K S O four, तो ये सोडियम प्लस देगा, के प्लस देगा और सल्फेट माइनस टू दे देगा। तो देखिए इसके अंदर दो बेसिक मूलक, क्षारीय मूलक उपस्थित है और एक अम्लीय मूलक उपस्थित है। अगर हम विरंजक चूर्ण को ले लें तो calcium two plus, O C L minus और सी एल माइनस, तो इसके अंदर दो ऋण मूलक उपस्थित हैं, अर्थात दो अम्लीय मूलक हैं और एक क्षारीय मूलक है। तो ऐसे सभी लवण, ऐसे सभी साल्ट्स जिनके अंदर एक से अधिक प्रकार के धनायन अथवा ऋणायन उपस्थित होते हैं, उन्हें हम मिश्रित साल्ट्स कहते हैं। नेक्स्ट टाइप आता है द्विक लवण, डबल साल्ट्स। डबल साल्ट्स क्या होता है? जैसा उसका नाम है, दो सरल लवण ले लें और उनका जलीय विलयन ले लें और फिर उसका वाष्पीकरण कर लें, तो वाष्पीकरण के पश्चात जो लवण प्राप्त होता है उसको हम द्विक लवण कहते हैं। कैसा लवण कहते हैं? उसको हम द्विक लवण कहते हैं। ऐसे लवण जो द्विक लवण के अंतर्गत आते हैं, इनका केवल ठोस अवस्था में ही अस्तित्व होता है, जलीय अवस्था में इनका कोई अस्तित्व नहीं होता है। ये जब जल में घोले जाते हैं तो ये अपने आयनों में विभक्त हो जाते हैं। जब तक ये ठोस अवस्था में हैं तब तक ही इनका महत्व, इनका अस्तित्व है। जैसे फिटकरी, पोटेशियम एल्युमिनियम सल्फेट या मोहर लवण फेरस अमोनियम सल्फेट, इसके अंदर एक देखिए ये पोटेशियम सल्फेट सरल लवण है, दूसरा एल्युमिनियम सल्फेट सरल लवण है। अगर इसका हम, इसको हम जल में घोल दें तो ये टूट जाएगा। K two S O four L two S O four whole thrice into twenty four H two O, ये टूट जाएगा। पोटेशियम आयन ये टूट जाएगा टू एल्युमिनियम आयन और अब four S O four ion तथा इस तरीके से आप देखते हैं कि जल में घोलने पर इनका अस्तित्व समाप्त हो जाता है। तो इस तरीके से आपने देखा कि इसके अंदर जलीय विलयन में इसका कोई अस्तित्व नहीं रह गया, या पोटेशियम आयन में, एल्यूमिनियम आयन में और सल्फेट आयन में टूट गया। तो जो द्विक लवण होते हैं, डबल साल्ट्स होते हैं, ये केवल ठोस अवस्था में ही अपने अस्तित्व को प्रदर्शित करते हैं, जलीय अवस्था में इनका कोई अस्तित्व नहीं होता है। अगला देखेंगे संकर लवण। जटिल लवण भी इसको कहते हैं, इंग्लिश में इसे कॉम्प्लेक्स साल्ट्स कहते हैं। क्या डेफिनेशन होती है? वे लवण जिनमें आयन अथवा उदासीन अणु किसी धात्विक धनायन के साथ उपसहसंयोजक बंध बनाते हैं, संकर लवण या जटिल लवण कहलाते हैं। क्या होता है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आपने देखिए फेरस, ये पोटेशियम फेरोसाइनाइड, पोटेशियम फेरोसाइनाइड के अंदर पोटेशियम आयन फेरोसाइनाइड आयन को अलग जल में घोल दें तो पोटेशियम आयन अलग चला जाता है, ये इस रूप में टूट जाता है जल में घोलने पर, K four F E C N six, तो ये पोटेशियम आयन दे देता है ferrocyanide F E C N six minus four minus. तो जो संकर लवण होते हैं ये जब हम जल में इनको घोल देते हैं तो देखते हैं कि ये संकर आयन देते हैं। कैसे आयन देते हैं? संकर आयन दे देते हैं। संकर आयन अर्थात जटिल आयन दे देते हैं। ये टूटने पर पोटेशियम आयन दे रहा है और फेरोसाइनाइड आयन दे रहा है। इस तरीके से जटिल आयनों के देने के कारण इनको हम जटिल लवण या संकर लवण या कॉम्प्लेक्स साल्ट्स इंग्लिश में कहते हैं। यहां पर दूसरी जो डेफिनेशन दी उसके आधार पर भी हम कह देखें तो फेरस ये आयन और ये साइनाइड आयन, इन दोनों के मध्य उपसहसंयोजक बंध बना हुआ है। क्या बना हुआ है? उपसहसंयोजक बंध बना हुआ है। जैसी कि परिभाषा कह रही है कि उदासीन अणु किसी धात्विक धनायन के साथ उपसहसंयोजक बंध बनाते हैं, ऐसे लवण संकर लवण कहलाते हैं। इस तरीके से आज आपने इस वीडियो में लवण क्या है, वो कितने प्रकार के होते हैं, उनके एग्जाम्पल्स क्या हैं, इसे आपने पढ़ा। हमें आशा है कि आप इनको ठीक से पढ़ेंगे, साथ में इनके नोट्स भी तैयार करेंगे। जिस भी बिंदु पर आपको किसी प्रकार की कोई समस्या होगी उसे आप व्हाट्सएप के माध्यम से कमेंट्स करके हमारे तक बहुत, हमारे तक अवश्य पहुंचाएंगे। इस तरीके से आज का यह टॉपिक समाप्त होता है। बहुत बहुत धन्यवाद।